नमस्कार, आप देख रहे हैं biztak और मैं हूं विशाल शर्मा। कल Maruti Suzuki के दिसंबर तिमाही के नतीजे आए। मुनाफा 1011 करोड़ रुपए से बढ़कर 2351 करोड़ रुपए हो गया। कंपनी की आय में भी 25 फीसदी की बढ़ोतरी देखने को मिली है। मारुति का आय 23,246 करोड़ रुपए से बढ़कर 29,044 करोड़ रुपए हो गया। मारुति के एबिडिटा में भी 82 फीसदी का उछाल आया है। एबिडिटा एक करोड़ रुपए से बढ़कर 2833 करोड़ रुपए हो गया है। मारुति के मार्जिन में 300 बेसिस पॉइंट का जंप भी देखा गया है। कंपनी का मार्जिन 6.7 फीसदी से बढ़कर 9.7 फीसदी हो गया है। अब global brokerage reports Maruti Suzuki पर क्या कह रहे हैं ये जान लेते हैं, लेकिन इससे पहले आपको एक अहम जानकारी दे देते हैं। BIZ Tak पर 1 फरवरी से बजट कवरेज स्टार्ट होगा। इस कवरेज में आप लोग जुड़िए। क्या इनकम टैक्स की धारा 80C की सीमा बढ़ाई जाएगी? नए टैक्स व्यवस्था के तहत टैक्स रेट बदली जाएगी? आप अपनी राय हां या ना में दर्ज करवा सकते हैं हमारे Probo पर, जो हमारे ओपिनियन पार्टनर हैं। आपको हमारा लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। अब आइए रिपोर्ट्स पर। Maruti Suzuki पर मॉर्गन स्टैनली ओवरवेट की रेटिंग दे रहा है। इसके मुताबिक शेयर दस हजार चार सौ तिरासी रुपए का भाव आने वाले समय में दिखा सकता है। मॉर्गन स्टैनली के मुताबिक Maruti Suzuki के मार्केट शेयर में अगले फाइनेंशियल ईयर में भी बढ़ोतरी देखने को मिल सकता है। गोल्डमैन सैक्स मारुति पर ग्यारह हजार रुपए का लक्ष्य दे रहा है। इस शेयर पर गोल्डमैन बाय की रेटिंग के साथ खरीदारी की सलाह दे रहा है। हालांकि जेपी मॉर्गन इन दोनों के राय से सहमत नहीं है। जेपी मॉर्गन मारुति पर न्यूट्रल रेटिंग दे रहा है। इसके मुताबिक शेयर 8,430 रुपए के लेवल तक गिर सकता है। अब आइए जेफरीज पर। मारुति पर जेफरीज खरीदारी की राय को बरकरार रखा है। इसके मुताबिक शेयर 11,250 रुपए तक जा सकता है। सीएलएसए एकमात्र ऐसी ब्रोकरेज हाउस है जिसने मारुति के शेयर पर बिकवाली की सलाह दी है। सीएलएसए के मुताबिक शेयर 8,240 रुपए के लेवल तक गिर सकता है। सिटी सबसे ज्यादा Maruti Suzuki के शेयर पर बुलिश है। इसके मुताबिक शेयर 13,100 का लेवल आने वाले समय में दिखा सकता है। बता दें अभी Maruti Suzuki का शेयर आठ हजार छह सौ छियानवे रुपए पर ट्रेड कर रहा है। तो अगर आपको करंट लेवल से 30 से 40 फीसदी का रिटर्न कमाना है तो ब्रोकरेज रिपोर्ट के अनुसार आप इस शेयर में पैसा लगा सकते हैं। तो इसी तरह बिजनेस जगत से जुड़ी तमाम ताजा तरीन खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ और देखते रहिए BIZTAK.